जब तक नहीं खुलेगी अस्पताल यही जगा मर जाएंगे हम सब घर नहीं जाएंगे जग तो इनको विश्वास पर गए एक जान पर लेगी तब आरपार का छेड़ा उन्होंने है और रोट पे लाकर बैठा दिए आप हम महिलाओ के लिए क्या करेंगी इससे जादा क्या क अब इनका साब कहना है कि अब आरपार के लाई होगी इधर सड़क है इधर करमचारी है गेट पर सीधा देख सकते हैं यह गेट है और गेट के बाहर लिग दिया गया है अनिश्चित कालीन हरताल जब तक वह चालू नहीं होगा तब तक आब यहां से उठने वाले नहीं है है और हम लोग अब रोट पर आही गए है मसबूरन रोट पर ले आई है हम लोग किसी भी हत तर जाग सकते हैं अब भूख रताल होगा यहां लासे गिरेंगी इस सबकी जिम्मेदार स्रीमती माननीय स्मिती रानी जी होगी और हम लोगो बिलकुल अब एक दम जो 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 को अब बढ़ा है इतने जंता को परेशान करके उनको क्या मिल रहा है तो कभी डाक्टर के उपर आरोप लगा रही हो भी तो कभी डाक्टर के पास ही जाएंगी की नहीं जाएंगी पूरी जंता इस तरह परेशान हो गई अब इस बार आज आएगी कोट लेने देखिये क्या होता है तो बिल्कुल नाराजगी है जब तक आपके अस्पिनाल को चालू नहीं करते हैं इस बार अमेठीक जनता चोविस के चुनाओं में जिस तरह उन्हें अस्पताल बंद कर दिया है ऐसे अमेठीक जनता उनको बारन होती रहेगी ठाल लिए घर नहीं जाएंगे उनको में अधवेद देंगे विदाई विदाई तैय है क्यों भई या विदाई तैय स्मिर्टिरानी की तक ही खुलेगी अश्पिताल यहीजगा मर जाएंगे घर नहीं जाएंगे जग तुनको विश्वास पर गए एक जान ल जान देंगे एक जान की बदले उनका नहीं खुशी है कि डाक्टर रोजगारे जो किया है उसी सज़ा दिया जा रहा है किस कारण दिया जा रहा है एक की जातीज लाग हो आदमी मर रहे हो का प्यासा यहां पर क्या लग रहा है कि पेमेंट वगएरा जो है वह आपको करे कारण चालू करें कि अए क्या करती आप सफाय करमी है तो अब यहीं बैठे हैं अपना पेटरोजी नई कि कोई आदमी भी कमाने वाला नहीं है इлер सिर्फ हमारा यही हमारे स्हें पांचे बच्चे इन ऊ-पैझ और यहीं हमारे सहारे सेै। थारी जा है नहीं मिलेगा तहला है कि उसी के नाम से जो बंद किया है अनने क्या कर लेगे कहीं कहा जाएगे कामाइखा तो देखिए नहीं चाल ऐते हैं जाइग आए यह बिल्कुल जूट है अब उनको कुछ नहीं मिला है तो इसरफ राजनीत की मुद्य से आरोप लगा रहे हैं और बिल्कुल गलत है आज दस दिन हो गया हम लोग जाके गुहार लगा रहे हैं कोई हम लोग आवाज सुन नहीं रहा है और हम लोग हम माननीश्री स्मिर्थी र लगाएं आप आप कर रहे हैं कि यहां पर जो है कुछ ऐसे बात नहीं होती थी उन्होंने कल उनका बयान आया है कि जो है वो कॉंग्रेस पार्टी के लूट का अड़ा हुआ होता था और यहां पर आम जो लोग आते थे घश्टाचार पैसे उगाई होती थी तो कहा कि डाक डाटर मार डालेगे मरीच को हैं वहाँ अब उनके दिमाग में वही बात है बहुत पढ़ी लिखी हुई है इतना ज्यादा एजूक्येटेड है कि उनको सीदे डाक्टर नहीं दखाए पार यह अब भी पीमार होगी कभी वही बीमार हो और दार के लिए तो ऐसा नहीं बोल कॉंग्रेस पार्टी ने यहां कि अधिका कहां जो जीतती है लेकिन आज जो काम नहीं किया है कि यह असपिताल बंद करके पूरी जंता यहां के आज-पास के दस जिलों के लोग परिशान हैं क्या उनको ओठ मिलेगा यह करके नहीं मिलेगा कभी भी क्योंकि जनता इतनी परिशान है कि हमारे यहां कितने रोज पेशेंट वापस जा रहे हैं या कि उसकी जिम्मेदार कौन होगा इस मृती रानी जी होंगी ना यहां यहां लगा दें कि आप लोगो कि अच्छान है उस महिला के मरने के बाद इन्हों ने बहुत गलत किया कि अस्पिताल बंद करवा दिया एक महिला के चलते सारी इस्पिताल को बंद कर दिया जाए यह अनुचित है के महिला है लासे करेंगे इसी म्मधार माननिया स्मिर्थी रानी सी होंगी और हम लोगों बिलकुल अब एक दम करमें में div grow however तो श्त्याग्रत जारी रहेगा जब कीं करेंक कि इतने जनता को परिशान करके उनको क्या मिल रहा है क्या वो कभी वीमार नहीं सब्सक्राइब यहां पर आरोप लगा रही हो भी तो कभी डॉक्तर के पास ही जाएंगी कि नहीं जाएंगी पूरी जनता इस तरह परेशान हो गई है अब इस बार आज कि लिए क्या करेंगी इससे ज्यादा क्या करेंगी अब इनका साब कहना है कि अब आर पार की लाई होगी इधर सड़क है इधर करमचारी है गेट पे सीधा देख सकते हैं यह गेट है और गेट के बाहर लिग दिया गया है अनिश्चित कालीन हरताल जब तक जो है वह चालू नहीं होगा तब तक आप यहां से उठने वाले नहीं आश्चित को चालू करवाना है पड़ेगा क्यों भाईया इस्मृति जी ने कल गंभी रारोप लगा दिया आप लोगों ने तो आप सड़क के बाहर डड़ गये हैं रोड पे लेकिन उनका कहना है कि लूट का अड़् इस पर आप क्या कहेंगे और उनने का करके डाक्टरों के द्वारा उनसे मार दिया गया मैला को डाक्टर हमारे भगवान की रूप होते हैं कोई भी डाक्टर किसी को देखते हैं इनको ततकाल निलंबन को वापस लिना चाहिए नहीं इस बार अमीठीक जनता 24 के चुनाओं सब्सक्राइट में दवाएं होती हैं और जो भी कमाई होते हैं इतने परिवार साड़े चार सो कर्मचारी हैं साड़े 400 परिवार पल रहे हैं तो उसमें लूट का अड़्डा कहां से आ रहा है जब तक फुले खुलेगा नहीं तप्रागम लोग बैटे रहेंगे आपकोई सब्सक्राइब तक निलम्मन वापस नहीं लिया जागे तब तक हम लोग सब्सक्राइब तो जाच करके बताएं कहां लूट कड़ा है वो तो उनको बताना चाहिए ना आप जाच कमेटी करें कि किस चीज में लूट रहे हैं सबसे सस्ता इलाज यहां पर हो रहा है कहीं भी सब्सक्राइब तक हम लोग लगे रहेंगे और जो कह रहे हैं हम उनको एक बात कहना चाहते हैं क्या खाक डरे हम गोरों से नहीं डरेंगे चोरों से चोरों से भी लड़ाई होगी लड़ाई होती रहेगी ठान लिये हैं घर नहीं जाएंगे उनको में हाथ बेद देंगे विदाई विदाई तन है नहीं कि है दोजारच परिवार के साथ हमेशा खड़ा रहेगा मैं स्थानी सांसात महोद्याजी से यहां पूछना चाहता हूं राजनीत की दोश राजनीत की बंद करें आस्पताल विद्याले मंदीर राजनीत का अड़ा नहीं बनाना चाहिए यहां सबका एक समान इलाज होता है चाहिए हमारा आर्थ डिपार्टमेंट देख लिए चाहे हमारा सर्जरी डिपार्टमेंट देख लिए हमारे यहां लखनों पीजियाई के बाद इतनी सुद्धें हैं सारे हमारे अच्छे बेल एडूकेटर हैं इनको कहीं कहीं साल पर पहले से हार की उगार लग गई थी तो उसको मिटाने के सेले कि जो जनता की आवाज को हम बंद कर दें जिससे हमारी जो हार हो रही है होगी वो थोड़ा कम हो जाए लेकिन यह उल्टा पढ़ गया सब उल्टा पढ़ गया हो तो कहने लूट काट्टा नहीं है यह तो जनता का एक सेवक है मतलब संजे गांधी हास्पिटाल लूट फांघरी फांघरी तरह कंग्रेस के दराल घूमते हैं वो पैसे ले रहे हैं कल उन्होंने वीडियो देखा मैंने नहीं है यहां खाल के भी सकी बशनकर पिस्फपा के भी आफिक महीर के बियकति आते हैं इलाज कर यए हुट होते हैं यहां जाते हैं यह कहती है कि बीजेपी पार्टी चिलाती है जिस्मृती रानी जी का आपने वीडियो देख तो तो क्या कहेंगे कि अधिया है इसे ना वादमी डुकैत समस्ता है काहिए कुछ भी कास किया है परे में लुट्री में नोच साल केंद्र में मंतीरी रही चार साल हमेटी में सांसभी क्या है क्या क्या कि विदसक्ट बंद करतें है पूट-पार भग करवा है यहां पर कॉंग्रेसी आ रहे हैं यहां पर लूट काड़ा या हर काड़ा ही सबसे पहले आपकी दिश्मे वाली जंता को मेरा शाधर बढ़ाम मैं यही कहना चाहता हूँ कि राजनीत में ही हो रहे कितने घोटाले आजकल ना जाने कितने घोम रहे चौकीदार और चौटाले आजकल नेता के कुत्ते बिल्लियां रोज खाते हैं दूद माखन और कबाब यहां कर्मचारियों को पड़ गए हैं खाने के लाले आजकल यह केवल इन ही गंदी राजनीत के कारण ऐसा हुआ है और गंदी राजनीत हुई है नेता थो ज्घूट के प्यादे ही होते हैं नेता बीना ज्घूट बोले उनको नेताी करनी lean्याती है वो तो हमेशा ज्घूट ही बोलते हैं यहां कि आप रेफरेंड़िंडम करवा करके देख लिजिए हमेठी की जनता, वही जनता सच बोलेगी लोगों साप कहना है कि विदाईत है इस बार 2024 में जिस तरीके से इन्होंने बंद करवाया है एक बार आप बताईए आप लोग क्या करें बिदाई इस बारता है है हम यह कह रहे हैं हाँ ठीक है जो होगा देखा जाए अस्पताल जो बंद कर दिया गया है हम लोगों को जिसकी पर दिगलती है उसको तो नहीं पकड़ा जा रहा है प्रकाल असितल सब्सक्राइब हैं बीदाईत हैं इस इस आप लोग में लोग में लोट काड़ा है तो एशपताल लूट काड़ा है तो कुंपल लूटा गया था किया जा है इस्किताल बहाल किया जाए तो आप अपने अपने यहिंग भारत